वेट, if you are a student, or a working professional, or a parent who is looking for the betterment of the future, of the reward, please don't skip this video and watch till the end. Hello and Namaskar दोस्तो, I am Samir and welcome to the another page of Bright Diary. If you are confused, हमेशा परिसान रहते हैं, हमेशा चिंतित रहते हैं, बहुत सारी टेंसन हैं, और कुछ अच्छा करनी पा रहे हैं, बहुत डिमोटिवेटेड रहते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है, बने रहे हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, आज हम बात करेंगा, इसे पांच स्ट्राइड़जी ब्यूल्डिंग प्लैनिंग के वारे में, जो आपके इंसा भी प्रॉब्लम्स को सॉल्फ करने में हेल्प करेगी, दोस्तों दुनिया में दो तरीके के लोग होते हैं, एक वो जिनके वग्याणक की अच्छा चल रहा होता है, पास्व पैसे होते हैं, जॉबर की कोई टेंशन नहीं, स्टेबल लाइफ जी रहे होते हैं, हैल्थ इसो भी नई, चिल कर रहे होते हैं, वही दूसरी तरफ वैसे लोग जो बहुत परिसान होते हैं उनके साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता ना अच्छी जॉब ना पास में पैसे ना अच्छा खाना पीना हमें इसा डी मोटिवेटेड और हेल्थ इसूस से भी घेरे रहते हैं तो हम बात करेंगे आते हैं सीधा सुलु दिसीजन ले और एक स्टैवल लाइफ जीने का डिसीजन ले और उसे आगे बढ़ाएं कि कई बार ऐसा होता है कि हम गलत तरीके से गलत जगा पर चले जाते हैं हमें करना नहीं होता काम लेकिन हम वह प्रेशर में कर रहे होते हैं तो हमें इसाथ डी मोटिवेट रहते हैं म अपने एम को अपने मिशन को सामने लिखे रोज उसे देखें यह आपको हेल्प करेगा और बहुत बुस्ट करने वाला है तीसरा है ओवर थिंकिंग कहते हैं सोचना अच्छी बात है लेकिन ज्यादा सोचना एक बिमारी है कम सोचें इससे बहुत फायदे होंगे अगर ही रहें साथ साथ आप सक्की भी बन रहे हैं तीसरा है कि आप एक स्टिक रूटीन को फॉलो करें जब तक हम रूटीन नहीं बनाकर अपने रूटीन को फॉलो नहीं करते एक डारिक्सन लेस लाइफ कह सकते हैं कि हम जी रह होते हैं देखिए अपने आपको और्गिनाइज करना बहुत जरूरी है तो टू-डू लिस्ट का आप हेल्प ले सकते हैं डेली डायरी लेख सकते हैं जिससे क्या होगा आपके काम आपके सामने होंगे जो आपको करना है दोस्तों आखरी है कि फिल यूर माइंड विथ पोजेटिविटी इसके बहुत सारे तरीके हैं जैसे कि आप निगेटिव लोगों से दूर रहें ट्रस्ट मी ऐसे लोगों जो जिन से निगेटिव वाइब साते हैं इन से दूर रहें ऐसे लोग कभी नहीं चाहते हैं कि आप आगे बढ़े और कोछ अच्छा करें लाइफ में दूसरा है अपने आसपास के सार्डूंडिंग्स को साफ सुत्रा रखें एक हैपी इन वामें की रिएट करें अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपने रूम में ग्रीन प्लांस लगाएं स्टडी टेवल को और्गिनाइज रखें नीट अन क्लीन रूम रखें खिड़कियां खुली रखें जिससे फ्रेस एर आए तो एक पो मोडिवेशनल वीडियो भी देखना काम नहीं करता कभी-कभी तो इस पर स्टिक रहें उसके बाद है आप मेडिटेशन जरूर करें क्यूंकि बाकी बताए गई बाते तभी सही होगी तभी का आप वह कारगर होगी जब आपका माइंड सही होगा तो अपने माइंड को बोस सब्सक्राइब चैनल इस तूटली फी प्ली सपोर इस चैनल और तो यूर लव थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग